आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने Redmi या फिर Mi के फ़ोन में किसी ऐप का क्लियर डेटा करना चाहते हैं या फिर क्लियर कैशे करना चाहते हैं तो clear data and cache settings कैसे आप कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। आपको यहाँ पर इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को सबसे पहले ओपन कर लेना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करने पर एक ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा ऐप्स के नाम से। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐप्स का जो ऑप्शन मिलेगा, आप इसे सर्च कर सकते हैं ऊपर सेटिंग्स में। तो हम यहाँ पर ऐप्स पर क्लिक करते हैं। अब उसके बाद आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, बट आपको एक ऑप्शन मिलेगा manage apps. Manage apps option पर क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। अब यहाँ पर जिस ऐप का आपको क्लियर डेटा करना है या फिर कैशे क्लियर करना है वो एप्लीकेशन आपको सेलेक्ट करना होगा। तो जैसे कि यहाँ पर हम जीमेल पर क्लिक करते हैं एग्जाम्पल के लिए और इस पेज पर आप आ जाएंगे। यहाँ पर इस पेज पर आने का दूसरा तरीका है जो कि सबसे सिंपल है। यहाँ पर उस एप्लीकेशन पर आप क्लिक करके रखिए जिसका आपको clear data and clear cache करना है, और क्लिक करके रखेंगे तो आपके सामने ऐप इन्फो का एक ऑप्शन आ जाएगा। ऐप इन्फो पर क्लिक करिए और सेम पेज आपके सामने आ जाएगा। अब नीचे क्लियर डेटा का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से कर सकते हैं क्लियर ऑल डेटा या फिर क्लियर कैशे। और सेकंड दूसरा तरीका है स्टोरेज पर क्लिक करके आपको नीचे मिलेगा क्लियर डेटा। इस पर क्लिक करके अगर आप क्लियर कैशे करना चाहते हैं तो क्लियर कैशे पर क्लिक करिए, ओके करिए। अगर आप यहाँ पर क्लियर डेटा करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लियर डेटा पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर इस एप्लीकेशन का क्लियर डेटा हो जाएगा। अगर आप किसी ऐसी एप्लीकेशन का क्लियर डेटा करेंगे जिसमें कि आपको आईडी क्रिएट करनी होती है, जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, तो आपकी आईडी लॉग आउट हो जाएगी ये करने से। तो इस बात का आपको ध्यान देना है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।